Friends, हम सब अपनी लाइफ के अंदर कुछ ना कुछ गोल्स बनाते हैं, कुछ की प्लानिंग करते हैं और उसके रोड मैप्स बनाते हैं। बट do you know, अगर प्लानिंग ही गलत होगी तो क्या हम अपने गोल्स अचीव कर पाएंगे? ऑब्वियसली नहीं। फॉर एग्जांपल, आपको जाना है दिल्ली और आपने ट्रेन ही मुंबई की पकड़ी है तो क्या आप कभी दिल्ली पहुंच पाओगे? नहीं ना। तो वैसे ही New Zealand जैसे कंट्रीज़ में अगर आप आना चाहते हो एज अ स्टडी लेकर, तो मेक श्योर स्टडी एक अच्छे से फील्ड में लो जो डिमांडिंग है। सो, आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए वही जो कोर्सेज जो Green List के अंडर है और उसके जो चांसेस है पीआर के, सो, उसके बारे में हम बात करेंगे। तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ वो सारे जो कोर्सेज है, कौन से ऐसे सेक्टर्स है जो डिमांड में है और New Zealand गवर्नमेंट उन सेक्टर्स के अंदर पीआर इजीली देने वाली है। सो, अगर आप यहाँ पर आना चाहते हो पढ़ाई करने के लिए, उसके बाद रेसिडेंसी चाहिए, तो आप इन कोर्सेज़ के अंडर जा सकते हो ताकि आपको पीआर और रेसिडेंसी इजीली आप ले पाओ इन फ्यूचर में। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर इस चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखना। और अगर वीडियो को अच्छा लगता है और इन्फॉर्मेशनल लगता है तो मेक श्योर इस वीडियो को भी लाइक और शेयर ज़रूर करना, इससे हमारा मोटिवेशन भी बढ़ता है। वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि मैं कोई एज ए इमिग्रेशन एडवाइज़र नहीं हूँ या तो फिर लॉयर नहीं हूँ, बट एज अ पर्सन मैं यहाँ पे रहता हूँ, तो जो भी मैं जानता हूँ, मेरे पास जो एक्सपीरियंस है उसके बेस पर just as a informational videos बनाता हूँ। सो, अगर वीडियोस अच्छे लगते तभी आप लाइक करिए, शेयर करिए और कमेंट में आप क्वेश्चन भी पूछ सकते हो। अगर मेरे से मेरे को जो कुछ पता है और मेरे से जितना भी हो सकता है वो नॉलेज आपको देने की कोशिश करूँगा। सो बेसिकली Green List क्या है? सो, दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि हर एक कंट्रीज़ के अंदर कोई ना कोई ऐसे सेक्टर्स हमेशा रहते हैं जो एज ए डिमांडिंग रहते हैं या तो फिर उसके अंदर जॉब्स की सबसे ज़्यादा शॉर्टेज चलती है। So basically as a globally और New Zealand के अंदर भी कुछ ऐसे सेक्टर्स और कुछ ऐसी जॉब्स है वहाँ पर सबसे ज़्यादा शॉर्टेज चल रही है। सो, उसी को फिलअप करने के लिए New Zealand गवर्नमेंट ने जो जॉब्स है उसकी लिस्ट निकाली है और उसको एज अ Green List में अनाउंस किया है कि अगर आप ये जो Green List है उसके अंदर आप उस उन गैप्स को, उन जॉब्स को फिलअप करते हो, अपनी जो भी हाई स्किल और जो भी आपके पास नॉलेज है, लाइक आपके पास अगर उसकी डिग्री है या तो फिर आपके पास उसका एक्सपीरियंस है, आप अगर वो लेकर यहाँ पर आते हो और स्टडी करके या तो फिर आप यहाँ पर जॉब्स करके उन जॉब्स को फिलअप करते हो, तब आपका परमानेंट रेसिडेंसी गेन करने के चांसेस ज़्यादा है। लाइक उस अगर आप पाथवे में आते हो तो आपके रेसिडेंसीज के चांसेस बढ़ जाते हैं। जो कि जो Green List है उसके अंदर टोटल 80 टू 85 हार्ड स्किल्स लिस्ट है, जहाँ लाइक जॉब्स लिस्ट है। सो उसमें से मैंने कुछ ऐसी फाइव कैटेगरीज निकाली है, फाइव कैटेगरीज निकाली है जो बेसिकली उसको आपको लाइक अंडरस्टैंडिंग करने में ईजी रहेगा। सो, सबसे फर्स्ट नंबर पर है construction roles. Construction construction roles के अंदर आएगा लाइक क्वांटिटी सर्वेयर हो गए, या तो फिर जो कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट मैनेजर हो गए, या तो फिर कंस्ट्रक्शन इंजीनियरिंग हो गए। अगर आपने इंडिया से सिविल इंजीनियरिंग या फिर कंस्ट्रक्शन के रिगार्डिंग जो कोर्स किए, या तो फिर अगर आप वो कोर्सेस लेकर आना चाहते हो तो उन कोर्सेज़ के अंदर जो भी आउटकम्स आते हैं वो रोल्स के जॉब रोल्स यहाँ पर जो ग्रीन लिस्ट है उसके अकॉर्डिंग है कि नहीं है वो चेक कर लेना। सो, अगर आप ये कोर्सेज़ लेकर आते हो तो आपके पीआर के चांसेस ज़्यादातर हाई रहेंगे इन फ्यूचर में। आपको लाइक स्टडी के बाद दो तीन साल चार पाँच पाँच चार साल या फिर अगर आप जो जॉब्स लेते हो वहाँ पर से जॉब के चांसेस लाइक पीआर के चांसेस इजीली मिल जाएंगे। सेकंड इंजीनियरिंग रोल्स। अभी इंजीनियरिंग रोल्स के अंदर बहुत सारे डिफरेंट टाइप ऑफ इंजीनियर्स रहते हैं, जैसे कि केमिकल हो गया, मैकेनिकल हो गए, या फिर इलेक्ट्रिकल हो गए, इलेक्ट्रॉनिक्स के engineers engineer, so tele communications engineers. So वो जो रोल्स है वो भी सबसे ज़्यादा डिमांड है New Zealand के अंदर, जो ऑलरेडी डिस्क्राइब किए हुए Green List के अंदर। Green List का जो भी डॉक्यूमेंट है वो मैं आपको अटैच कर दूंगा, उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो आप वहाँ वहाँ से चेक कर पाओगे कि आपके जो भी जॉब्स है वहाँ पर मिलती है, लाइक मैच होती है कि नहीं होती है आपकी जो भी स्टडी के रिगार्डिंग है जो जॉब्स है आउटकम्स के अंदर वो, तो वो आप चेक कर लेना। तो सेकंड हो गया इंजीनियरिंग जो भी रोल्स है उसके रिगार्डिंग। और जो थर्ड पोजीशन लाइक जो थर्ड रोल्स है वो है हेल्थ एंड जो सोशल सर्विसेज रोल्स। उसके अंदर कौन से कौन से आते हैं? सो बेसिकली जो भी जनरल प्रैक्टिशनर्स लाइक डॉक्टर्स होते हैं वो। सो डॉक्टर्स के अंदर भी बहुत सारे varieties like different types of doctors रहते हैं, जैसे कि सर्जन्स हो गए, न्यूरोलॉजिस्ट हो गए, या तो फिर वेटरनरी डॉक्टर्स हो गए, और या तो फिर साइकेट्रिस्ट और जो भी फिजियोथेरापिस्ट या तो फिर जो भी एनेस्थेसियाज जो रहते हैं वो। सो, अगर आप इन रोल्स के अंदर आते हो या तो फिर उन रोल्स के अंदर स्टडी लेते हो तब भी आपके पीआर के चांसेस सबसे ज़्यादा हाई रहेंगे इन फ्यूचर में। सो, अगर आप वो कोर्सेज लेकर आते हो तो सबसे ज़्यादा डिमांड में रहेंगे, तो आपको इजीली पीआर के लिए इजी भी इजीली आप अप्लाई कर पाओगे और आपको ज़्यादातर फाइंड करने के लाइक जॉब्स फाइंड करने के लिए आपको रस नहीं होगा। सो, वो आप स्टडी लेकर आ सकते हो। और जो फोर्थ नंबर पर है वो है प्राइमरी इंडस्ट्रीज़ और साइंस रोल्स। उसके अंदर है फूड टेक्नोलॉजिस्ट हो गए, या तो फिर रिसर्चर्स हो गए, या तो फिर पर्टिकुलर जो एनवायरमेंटल रिसर्च साइंटिस्ट है वो। सो, अगर आप उन स्टडीज़ को लेकर यहाँ पर आते हो तो आपके जॉब के चांसेस हमेशा ज़्यादा रहेंगे और आपके जो पीआर के चांसेस हैं वो भी ज़्यादा रहेंगे, क्योंकि ये जो भी सौ लाइक जो भी जॉब्स है उसकी डिमांड और शॉर्टेज सबसे ज़्यादा New Zealand में अभी भी है। और जो लास्ट एंड फाइनल है वो है ICT electronics and communication technologies. अभी अगर आप IT का कोई कोर्स लेकर यहाँ पर आते हो तो अगर आप उसके आउटकम्स में लाइक आपकी स्टडी के बाद अगर आप एज ए सॉफ्टवेयर इंजीनियर या तो फिर आईसीटी प्रोजेक्ट मैनेजर या तो फिर मल्टीमीडिया स्पेशलिस्ट हो, तब भी आपके लाइक जो भी पीआर के चांसेस है वो ज़्यादा रहेंगे। बट वहाँ पर Green List के अंदर उसकी जो पे है वो भी लाइक डिस्क्राइब की हुई है कि मिनिमम उतनी पे होनी चाहिए आपकी और पर्टिकुलर जो मीडियम वेज है वो होना चाहिए। सो वो सारी वो वो सारी जो चीज़ें हैं वो आपको रिक्वायरमेंट फिल फिलअप करनी पड़ेगी अगर आप जब भी पीआर के लिए अप्लाई करते हो तब। अब बेसिकली ये जो सारे सेक्टर्स है वो शॉर्टेज इसलिए है कि लास्ट फ्यू ईयर्स से जैसे कि गवर्नमेंट यहाँ पर बॉर्डर क्लोज थी, उसकी वजह से बहुत सारी ऐसी जो जॉब्स है वो उभर कर बाहर आई, लाइक इमर्ज हुई। और जो ग्लोबली जो डिमांड है गवर्नमेंट भी यही चाहती है कि वो सारी जॉब्स यहाँ पर फिलअप हो जाए, तब उनको एक हाई स्किल परफॉर्मेंस पीपल यहाँ पर मिले और New Zealand गवर्नमेंट यहाँ की जो भी इकोनॉमी है उसको बूस्ट कर पाए। सो बेसिकली ये जो सेक्टर से अगर आप वो उनको फोकस करते हो और उसके रिगार्डिंग स्टडी लेकर आते हो तो मेक श्योर आपकी पीआर के चांसेस ज़्यादातर रहेंगे। और जो बिज़नेस के रिगार्डिंग जो कोर्सेस है वो लाइक अभी ऑक्यूपेशंस लाइक Green List के ऑक्यूपेशंस के अंडर नहीं है। सो, अगर आप उस कोर्सेज़ को लेकर आते हो तो थोड़ा सा दिक्कत रहेगा आपको पीआर लेने के लिए। सो मेक श्योर आप जो भी स्टडी लेकर आते हो उसको ध्यान से रिसर्च करो, उसके पीछे देखो कि आपको पीआर लेने के लिए कितना टाइम लगता है, उसके बाद यहाँ पर आओ तो आपको जो भी टाइम है वो कम मिले और यहाँ पर आप जल्दी से अपनी जो भी रेसिडेंसी है वो आप यहाँ पर ले पाओ। सो, ऐसे ही वीडियोस के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अगर वीडियो अच्छा सा इन्फॉर्मेशन लगा है तो मेक श्योर इसे लाइक और शेयर ज़रूर करना और अगर कोई डाउट्स है comment box में ज़रूर डाल सकते हो। और मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।